मित्रों, यहाँ Himachal Pradesh स्कूल शिक्षा बोर्ड में जितने भी हमारे कर्मचारी यहाँ पर काम करते हैं, उनके जो सेवानिवृत्ति के बाद जो पेंशन धारक हैं, उनके लिए Medical_reimbursement, जिसको चिकित्सा प्रतिपूर्ति का लाभ जो है पहले 1/1/2005 से दिया जाता था और ये लाभ वर्षों तक चलता रहा। लेकिन बीच में 2014 में जब Himachal Pradesh में कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, उस वक्त बीच में एक निर्णय ले लिया कि यह सुविधा एजुकेशन बोर्ड के सेवानिवृत्त कर्मचारियों जो पेंशन धारक हैं उनको नहीं दी जा सकती है और उसके पश्चात इसको बंद कर दिया गया। Dharmshala में बतौर मुख्यमंत्री जब से भी आना हुआ है तो लगातार एजुकेशन बोर्ड के हमारे बहुत सारे कर्मचारी हमको मिलते थे। वो हमेशा इस बात के लिए कहते थे कि आदमी का स्वास्थ्य खराब ज़्यादा जो है वो सेवानिवृत्ति के बाद होता है, क्योंकि उम्र जब बढ़ती है तो दवाइयों का खर्चा भी बढ़ता है। और बात उनकी सही भी थी। ऐसी परिस्थिति में वो मांग करते थे कि जो 1/1/2005 से जो हमको एक सुविधा मिलती थी, जो प्रतिपूर्ति इसकी मेडिकल बिल की जो रिइंबर्समेंट होती थी, तो उसको फिर से बहाल किया जाए, इसको फिर से शुरू किया जाए। तो सारे मामले को एग्जामिन करने के पश्चात मैंने चेयरमैन एजुकेशन बोर्ड के साथ इस मामले में बात की। कुल मिलाकर के इसमें जो खर्चा जो आने वाला है उसको भी हमने इवेल्युएट किया, कैलकुलेट किया, वो लगभग 1 करोड़ 61 लाख के लगभग आता है। फिर उसके पश्चात मैंने इस बात को लेकर के भी बात की कि क्या ये संभव है कि एजुकेशन बोर्ड अपने संसाधनों के माध्यम से इसकी व्यवस्था कर सकता क्या। तो एजुकेशन बोर्ड ने इस पर अपनी सहमति प्रकट की कि हम इस खर्चे के वहन करने की स्थिति में हैं, अपनी जो हमारी आय है उसके अनुसार जो इसके जिम्मेवारी हम लेते हैं। सारी बातों को सुनने के पश्चात हमने आज निर्णय लिया कि हमारी जो जितने भी हमारे जो स्कूल एजुकेशन बोर्ड के जो पेंशन धारक हैं, सेवानिवृत्त कर्मचारी हैं, उनको जो चिकित्सा प्रतिपूर्ति का लाभ जो है ये प्रदान किया जाएगा और जिसमें लगभग साल का 1 करोड़ 61 लाख के लगभग खर्चा आने की संभावना है और इससे शिक्षा बोर्ड के 750 सेवानिवृत्त कर्मचारी लाभान्वित होंगे।
पिया तोरा कैसा अभिमान, पिया तोरा
बीती यादों से नाता सहेजना सीखा, हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा, गिरने लगती जब तो उनसे संभलना सीखा,
पिया तोरा कैसा अभिमान,
उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा।
पिया तोरा।
घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है, उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।